हलो दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल नर्सिंग रिव्यूज एंक्यूज में दोस्तों कैसे हैं आप उम्मिद करता हूं अच्छे होंगे दोस्तों आज इस वीडियो में आपके लिए लेटेश नर्सिंग वेकेंसी लेकर आया हूं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होने वाली है दोस्तों यह है वेकेंसी इंटिलिजेंस कम्यूनिकेशन सिस्टम इंडिया लिमिटेड आई सी एस आईल से है दोस्तों यह वेकेंसी देली की है देली से वेकेंसी है दोस्तों तो आपके लिए इंपोर्टेंट होने और दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डेस्क्रिप्शन में दे दूंगा जहां से आप डायरेक्ट नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं कि दोस्तों हमारा यह नोटिफिकेशन डाउनलोड हो गया है इस नोटिफिकेशन में हम पूरा डिटेल में जान लेते हैं दोस्तों यह हैं इंटेलिजेन्ट कम्यूनिकेशन सिस्टम इंडिया लिमिटेड से वेकेंसी है इस यह वेकेंसी आपके लिए इंपोर्टेंट होने वाली है तो वीडियो में अंतक बने रहना दोस्तों हम डायरेक्ट की स्टाफ नर्स की बात करते हैं कि कितनी पोस्ट है दोस्तों इसमें स्टाफ नर्स की हम देखते हैं तो टोटल इसमें स्टाफ नर्स की 12 पोस्ट रहने वाली है जिसमें 6 पोस्ट इसमें जनरल की है SC की 2 पोस्ट है और ST की 1 पोस्ट है और OBC की 3 पोस्ट है दोस्तों इसमें क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है इसमें matriculation or equivalent from recognized university and board a great certificate in nursing from recognized institute should be able to speak in hindustani language दोस्तों इसमें जो है certificate in midwifery knowledge of hindi आपका composer है इसमें जो age रहने वाली है वो 18 से 25 साल है और आपकी जो salary रहने वाली है 17,921 से age पर आपका minimum wages रहने वाली है दोस्तों इसमें जो है females के लिए only a vacancy है दोस्तों इसमें दिया गया है कि रोहिनी और द्वारका के लिए इसमें vacancy divide की गई है दोस्तों इस vacancy की जो last date रहने वाली है क्योंकि इसमें आगे पर्मानेंट का भी chances है दोस्तों candidate reporting after the reporting time will not be considered for walk and interview walk and interview के लिए आपको जो address है वो यहां दिया गया है इंटेलिजेंट कम्यूनिकेशन सिस्टम इंडिया लिमिटेड आईसी S.I.L. एड्मिनिस्ट्रेट बिल्डिंग फ़िस्ट फ्लोर आपो पोस्ट ओपिस ओखला इंडिस्ट्रियल इस्टेट फेस्ट्री न्यू देली दोस्तों इसमें जो time and condition रहने वाली है जिसमें यह दिया गया आएगी one time registration fees आपको देनी रहेगी जो की thousand है shall be taken at a time final joining जो की आपकी joining पर आपसे ली जाएगी ने की interview के लिए इस नोटिफिकेशन में जो भी अपडेट था मैंने आपको बता दिया है वीडियो में तक बने रहे हैं कि आपके लिए दने बाद आप हमारी चैनल पर नए है तो हमारी चैनल दो सब्सक्राइब जरूर कर ले थेंक्यू गुडबाए